नमस्कार, स्वागत है आप सभी का स्मार्ट नौकरी चैनल में। भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेले जाने वाले पहले टेस्ट मैच से पहले ही भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी BCCI से फैंस काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है। इसका कारण है कि कानपुर में खिलाड़ियों का डाइट चार्ट मंगलवार की सुबह ट्विटर पर BCCI प्रमोट हलाल ट्रेंड होने लगा। कानपुर टेस्ट के लिए दोनों टीमें कानपुर पहुंच चुकी है और सभी खिलाड़ी होटल लैंड मार्क टावर में बायो बबल में रहेंगे। जैसे ही लोगों को पता चला कि मेन्यू में Halal Meat को शामिल किया गया है, वैसे ही social media पर हंगामा मच गया। इसे लेकर बोर्ड पर सवाल उठ रहे हैं। ट्विटर पर इक्कीस हजार से भी अधिक लोगों ने BCCI को Halal Meat सर्व करने के लिए सवाल उठा रहे हैं। बता दें कि अनुमान हिंदू धर्म के लोग झटके से काटने वाले जानवरों को खाते हैं, जबकि मुस्लिम समुदाय आज भी Halal Meat ही खाना पसंद करता है। खाने के मेन्यू सामने आने के बाद ये विवाद सामने निकल कर आया। स्पोर्ट्स तक की खबर के अनुसार बोर्ड ने टीम इंडिया के खिलाड़ियों के लिए खाने का मेन्यू जारी किया। ऑल डे काउंटर, स्टेडियम में mini breakfast, lunch, tea time, snack और रात में डिनर शामिल है। इस मेन्यू में पार्क और बीफ बाहर रखे गए। मांसाहारी व्यंजन में Halal Meat को शामिल किया गया है, जिसको लेकर भारतीय फैंस काफी नाखुश है। आखिरकार इस विवाद को आखिर BCCI कैसे संभालता है, ये देखने वाली बात होगी।